नमस्कार दोस्तों आज़के इस वीडियो में हम प्राचीन रोमन सब्वेता के बारे में दस अन्नोन फैक्स जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं प्राचीन रोमन लोग चिकित्सा के श्रेतर में भी बहुत ही विक्सेत थे जैसा कि हम जानते हैं कि सरजरी का अविश्कार प्राचीन भारत में हुआ था मगर क्या आपको पता है कि सरजरी टूल्स का अविश्कार प्राचीन रोमन लोगों ने किया था आपको जानकर हरानी होगी कि रोम में रहने वाले लोगों की एवरेज लाइफ मातर पचीश साल तक की थी प्राचीन रोम में पेशाब का भी वैपार होता था जिस पर सरकार टैक्स भी लगाती थी पेशाब का इस्तमाल ताच्चमकाने और कप्ड़े दोने के लिए किया जाता था प्राचीन रोम में सारवजनिक शौचाले भी हुआ करते थे लेकिन यहाँ साफ सफाई ना होने के कारण ये बेहद ही गंदे रहते थे रोमन सामराज्य में बैंगनी रंके कपड़े पहनने खो अपराथ के रूप में दिखा जाता था प्राचीन रोम में लोग बकरी के मलको घाओ बरने के लिए चिकिच्चा के रूप में इस्तमाल करते थे रोम का कोलोसियम इतना बड़ा था कि यहां लगबक पचास हजार लोग साथ बैट का लड़ाई का खेल देखते थे वहां लड़ने वाले लोगों को ग्लैडियेटर कहा जाता था प्राचीन रोमन लोग बरने वाले ग्लाडियेटर्स और कैदियों का खुन पिया गरते थे इनका मानना था कि इंसानी खुन बहुत से बिमारियों का इलाज करता है रोमन न्यूमरल्स का अविश्कार भी प्राचीन रोम में ही हुआ था जिसे हम आज भी इस्तमाल करते हैं प्राचीन रोमन लोग प्लैनेट्स जैसे की जूपिटर और जूरैनस को अपना भगवान मानते थे और उनकी पूजा करते थे को यह जिसे हम अपना चाल करते हैं